तो हेलो गाइस वेलकम बैक टू दे नीव वीडियो तो गाइस अगर आप इस साल न्यू कावसाके निजा फॉर हंडड को पर्चेस करने का सोस्री ना तो यह वाली वीडियो आपके लिए होने वाला है क्योंकि आज किस वीडियो में मैं आपको शेयर करूँगा कुछ ऐसे 6 कि जिसकी वेसे आपको इस बाइक को साल 2013 में पर्चेस करने चाहिए और दोस्तो यह जो वीडियो है वो कावसाके निजा 400 के एडवांटेजिस की बार में भी होने वाली है तो दोस्तो वीडियो काफी जदा आज की मज़दार होने वाली है और अगर आप चैनल पर नए है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लेजिए वीडियो ची लगया तो वीडियो को लाइक कर लेजिए तो चलिए दोस्तों बीना आपका सवे गवाए वीडियो कर लेते हैं जल्दी से शुरू तो यहां पर बात करते हैं पहले रिजन के बार में कि जिसकी वेसे आपको करेंगे चाहिए तो वह थो यहां पर दोस्तों बैक जो लुक्स है और उस बार देखने को मिल जाते हैं और अपर आपको देखने को मिल जाते हैं कि एडिशन ग्राफिक्स और भाई इस चीज के वज़े से जो बाई का लुक हो और भी बड़िया हो जाता है और अब यह सेम ग्राफिक ना निंजा 300 के नए मॉडल में आने लगें जो की भी हाली में लॉंच है और गाइस बात करें इस बाई की रेर लुक के बार में तो में देखने को मिल जाएंगे बाकि दोस्तों यहां पर इस बाई के इंजन को लेकर तो यहां पर आपको इस बाई के अंदर देखने को मिल जाता है 399 cc parallel twin slender 4 stroke 4 valve liquid cooled engine और यह जो इंजन है वो produce करता है 45 ps की maximum power वो भी 10,000 rpm और यहां पर आपको इस बाईक से 37 newton meter का maximum torque देखने को मिल जाता है वो भी 8,000 rpm इसकलाब गाइस बाईक में दिया गया 6 speed gearbox 14 liter का fuel tag और यहां बड़ दोस्तों इस बाईक का 168 kg का weight है और यह segment की ना काफ पॉस्टर के regarding तो यहां पर गाईस जो इस बाईक के रैडिंग पॉस्टर है वो काफी comfortable है और यहां पर दोस्तों बाईक के हैंडल बार ना वो थोड़ा सा रेस कि होया ताकि रैडर को लोंग रैड करने में असानी होए और यहां पर दोस्तों की सीट है ना भाई वो इतनी आपर comfortable नहीं है और नहीं इस बाईक में कोई gravel दी हुए है पिलन के लिए तो इस बाईक पर बैट करते हैं इस बाईक के फिफ्ट पॉइंट के बार में तो यहां पर दोस्तों आपको पता है कि जो भी बाईक बनाता ना उसके बिल्ट क्वालिटी टोप नोच होते हैं और जो पैनल की quality नहीं आपर काफी बड़े हैं आपर दी गई है और यहां अगर आप इस बाईक को purchase करते हुए तो मैं आपको यह सजेस्स करूँ हूँ है कि आप इस बाईक में सेफ्टी कार लगवाला जो कि आपकी बाईक के और आपकी सेफ्टी को काफी ज़दा है आपर रि स्पीड से और यहां पर तो इस बाईक का बॉड़ी टुवेट रेश्यों नहीं पूरा मेंटेन के हूँ है और इस सीज के वज़ए से जो बाईक है ना काफी जल्दी काफी आची टॉप स्पीड को टेन कर लेती है तो काई जिए दे कुछ 6 पॉइंट जिसकी वेसे आपको इस बाईक को पर्टेस करना चाहिए बागे दोस्तों मैंने इस बाईक के डिस एडवांटेजिस के वीव पर वीडियो बनार किया जिसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखने को मिल जाएगा तो प्लीज उसको एक बार जाके चेक आउट के बाई